हेलो साथियों, तैक्सिम आरगेली जारूल के यूट्यूब चैनल पर आप अपकस रागेते हैं आज हम दिखी वर्ष के लिए न्यूजिलेंड का भूगोल आप शुगू करने वाले हैं आप शुग करने हम सबसे पहले न्यूजिलेंड के भूतिक विभादन के बारे में इसी ज्यान करी लेंगे तो आए अप शुग करते हैं न्यूजिलेंड दक्षनी गोलार्ज में इस्कित है और यह ऑस्ट्रेलिया के पूरुद की ओर का एक जीपी राच्छा है मुखी रूप से न्यूजिलेंड में तीन दीप है एक उत्तरी दीप, दूसरा दक्षनी दीप, यह दोनों दीप तो आकार में बढ़े हैं और एक अन्य छोटा सा दीप है जो बिल्कुल सुदूर दक्षन में है इसे इस्कोर्ट दीप के नाम से जानते हैं न्यूजिलेंड के जो दीप है उसका सरूप मुखी रूप से परवती है यह उंचे उंचे भाग है मुख्रे दीपों का अधिकांश भाग उच्छे प्रजेशों दोरा गिरा हुआ है दक्षनी दीप में परवती यह भाग ज्यादा है उत्तरी दीप के भाग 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 उत्तरी दीप इसके उत्तर पस्चिम में एक लंबाकार अत्यत कटा पटा स्वरूप लिये हुए एक थलबाग आगे भी और बढ़ गया है। इसे आउकलेंड प्राइजिस के नाम से जानते हैं। बनुआ पथरों की नीची नीची पहारिया, नीचे जोलम की छोटे छोटे तर्टों के मैदान, दलदली भाग, आदी इस प्रदेश के फुशिष्ट भू आकारिया। न्यूजिलेंड का यही एक मात्र ऐसा भागे जहां भुकम नहीं आते हैं। इस आद्र और घरम भाग में सदन वनस्पती और काफी दलदल हुआ करती थी। कैन के व्रक्षों का बहुले था, परन्तु अब उसे काट लिया गया है, दलदली भागों को सुफा कर विस्पित चारागाहों में परिवर्चित कर दिया गया है। और इसी के आधारेत इहां दुख्द विवर्चाय विक्सित हुआ है। परन्तु इसका प्रेश्ट ब्रदेश अनुकूल नहीं है। इसी कारण से इहां के प्राप्रतिक संभावनाओं का पून उप्योग नहीं हो पा रहा। वेलिंटन का मैदार। इस आधन मैदानी पठी का विस्ताथ उत्तर में कुहिया वंदरगाह से लेकर दक्षिन में पैड का कारी की तक है। उत्तर में इनका विस्ताथ एग्मौन परवत पदिये प्रदेश तक मालना जा सकता है। यहाँ अंधिस्तिंद्राकार भाग ज्वालामुखी पठारी प्रदेश के दक्षिन में तारा नुमा रूप में होता हुआ तती पदों के रूप में इस्तित है। संपोन मेगदानी भाग नई चक्तानों का बना है जो समुद्र के उमज्जन क्रिया और नजियों द्वारा लायगर निश्यपों के कारण बनी है। वांगानों और रंगा टिकें यहां की बड़ी नजिया है। कथारी मिठी 100 cm तक वर्षा, सम्तल धरातल पर यादाया सुविधाएं और फ्रेश्ट भूमिन में वेलिंटन की स्थिती आदी के कारण से यह भाग आर्थिक ब्रिष्टि से मैटपों और दो तोयर साई की ब्रिष्टि से न्यूजिलेंड का अग्रणी प्रदीश बन गया तीसरा है जौलमो की पठारी शेतर उत्तरी दूपन के लगबन मध्य में यह जौलमो की पठारी शेतर उत्तर में उबढ़ खावर इस प्रदेश का विस्ताव प्लैंटी की खाड़ी कते हैं संपूर्ण प्रदेश में विशिष्ट ज्वलम की प्रदेश की हूँ आकार मिलते हैं यत्र तत्र क्रेटर और उसमें दिख्शित हुई जीले मिलते हैं गरम तोते और गीज़त भहुतायस से मिलते हैं काले मित्टी का पहुत अधिक विस्तार हैं यहां इससे टोपोजीन 1200 मीटर उची पहाडियों की द्वारा आउतरे थे और एक कटोरे नुमा बन ले है लक्षिने पूर्वी भाग में उचा ही ज्यादा है और यहां विशाल ज्वाला मुखी परवत हैं जिसमें एगमोंद, रूपाप पेगु, गोरुगो और टोंगा रीवी सबसे उचे माने जाते हैं अंसी दो परवत क्रियाशील ज्वाला मुखी के हैं यह शेद्र अपनी प्राक्वतिक सुनदर्दा के लिए विश्यु रिख्याते यहाँ पर एक जल्विज्यत ग्रह भी बना हुआ है उत्तरी दीट के पूर्वी परवती श्रेणियाँ उत्तरी दीट के पूर्वी तेट के सारे सारे संक्री परवती रंकला है ज़ब 10 पस्चन से उत्तर पूर्व दुशा में सेली ही है इसमें कई हमाना आंतर श्रेणिया है और इनके बीच में गाटिया है यह गाटिया मुक्यता वी आकार की गाटिया है इनकी उंची चोटियों कर वनस्पची पाई चोटी है होके की खाड़ी को छोटर शेष भाग दुवार की तरक खड़ा हुआ है इसको भी हम चार भागों में रख सकते हैं ओटेगो का पठार, केंटबरी का मैदान, दक्षिनी आल्स परवत और फ्योर्ट तट ओटेगो का पठार दक्षिनी द्वीब के दक्षिन पूर्व में इस्थे थे या अत्यन्ती कटा-फटा और निचला पठारे भाग जो साड़े 400 मीटर तक उंचा है सरजिना की द्रिष्टी से यह अत्यन्त जटिल है क्योंकि यह नीज, शेस्ट, ग्रेनाइट, आधी प्राचीन परद्धर चट्टानों के नग्न होने के से बना दिखाई पड़ता है क्लूबा, टेकरी, ओरेओ, नदियों की गाटी बहुत अधिक नीची और उपजाओ है दक्षिनी आल्क्स रष्टी छाय प्रदेश बन जाने की कारण यहां वर्षया कम होती है और जलवायू अर्द शुष्क रहती है अर्द शुष्क जलवायू की कारण यहां उत्तम किस्म के चारादा विक्सित हो गए है केंटबरी का मैदान यहां मैदानी पट्टी उत्तर से दक्षिन लगबग 240 किलोमीटर लंबी और 32 किलोमीटर तक चोड़ी है इसकी सरवादिक चोड़ाई क्राइस्चर्ज के प्रष्ट प्रदेश में है यह मैदान परवती प्रदेश में नदियों तता हिम नदियों द्वारा जमा की गई तलचट से बने हुए मैदाने इसका अधिकाश भाग काम्प मिट्टी का बना है और इसका धाल भी परियाप्त तीवर है इसके उत्तरी भाग में कठोर चट्टानों से बनी कूटी काएं और अनुप्रस्थ गाटियां मिलती हैं जिन में से होकर हुन्नई, बेमवारा, आदी नदियां बहती है इस प्राइदिपी शेत्र में ज्वालम की क्रिया से बना हुआ है और यहां के जलवायू अपेक्शक्रत शुष्क है परन्तु वर्षा समान रूप से वित्रित है दक्षणी आर्प्स परवत इसको हम तीन भागों में रख सकते हैं उत्तरी भाग, मद्धिवर्थी भाग और दक्षणी भाग उत्तरी भाग इसमें नेलसन ते था मॉल बर्व जिलों के भाग शामिल है यहां परवत श्रंखला बदना होकर बीच बीच में गाटिया हैं जिन में से होकर नदियां बैती है परवत नीचे और इनका विस्तार समुद्रित तक है मद्धिवर्थी भाग इस भाग में दक्षणी आल्फ सबसे उचे और श्रंखला बद है न्यूजीलेंड की सबसे उची चोटी माउंट कुक और माउंट तस्मान यहीं इस्तित है इसके अतीरेक लगबग 15 चोटियां ऐसी हैं जिन की उचाई 3000 मीटर तक है यहां अनेक जीले भी मिलती हैं जिन का ढाल उत्तरपश्यम से दक्षण पूर की ओर है इस शेत्र से निकलने वाली सबी नदियां पर जल विद्धित ग्रव स्थापित हैं दक्षणी भाग इस भाग का विस्तार सुदूर दक्षिन में केमरून परवस्य लेकर माउंट एस्पिरिंग तक माना जाता है दक्षिनी आल्ट्स पेक्षकरत नीचे हैं इसका भाग ज्यादा ही कटा फिटा है जिसमें नदियों और जीलों के फ्योड का बहुली है अंतिम भाग हिमनद या हिमादरी ये पिलकुल दक्षिन्तम भागे यहां हिमनद धिमी गती वाले होते हैं पश्चिमी ढालों पर हिम वर्षा अधिक होने के कारण हिम पात भी अधिक होता है और यहां अत्यदिक तीवर गती से बहती है पूरवी ढाल पर हेमनत के कारण निम्पतिवाही नदिया मिलती है जिन से जल्विद्यत और सींचाई में योगदान मिलता है दिस्तत मानचतर में दो बड़े बड़े द्वीप और एक बिल्कुल छोटा सा द्वीप दक्षिन में दिख रहा है उत्तरी वाला द्वीप उत्तरी द्वीप क्यलाता है और यह जो लंबा कार है यह दक्षिनी द्वीप क्यलाता है उत्तरी भाग का जो स्प्राउट सा निकला हुए जो लंबा सा हिस्सा है यह हमारा ओकलेंट परदेश है और इसके डक्षिन में यह जो स्प्राउट सा प्राईजी पी भाग निकला हुआ है यह वैलिंग्टन का मैदान है इसके बीच में यह बिंदु आकार है यह जो अला मुखी पठारी प्रदेश है और यह जो पूर्वी तट पर रेखाकार लाइनों में जो हैं यह इसका परवती प्रदेश है दक्षिन में जो पश्चिमी तट के सारे लंबाकार जो फैला हुआ है यह दक्षिन याल्प से और पूर्विक की तरफ यह जो काला काला डार्क दिख रहा है यह केंटबरी का मैदान है और इसके इधर जो दक्षिन तम भागे यह जो बिंदुगा का रहे यह ओटगो का पठा रहे और जो दक्षिन पश्चम में कटी फटी चीज़े दिख रहे है यह इसका फियोड तठे है थैंक यू